Hello everyone, welcome again in learn with dhritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं Class-8 का चैप्टर नंबर 5 का Part-2। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं हमेशा की तरह। ऊर्जा संसाधनों का वर्गीकरण किस आधार पर किया जाता है? ऊर्जा संसाधनों का वर्गीकरण किस आधार पर किया जाता है? तो नवीनीकरण के आधार पर और परंपराओं के आधार पर, यानी किसी चीज का, किसी ऊर्जा संसाधन का नवीनीकरण हो सकता है या नहीं हो सकता है, इस आधार पर किया जा सकता है। दूसरा किस पे? परंपरा के आधार पर, यानी वो परंपरागत स्रोत है या नहीं है, यानी पहले प-, पहले से ही उसका यूज किया जा रहा है या अब उसका किया जाने लगा है, उस आधार पर इनका ऊर्जा संसाधनों का नवीनीकरण और परंपरा के आधार पर वर्गीकरण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नवीनीकरण के आधार पर ऊर्जा संसाधनों को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? देखिए, नवीनीकरण के आधार पर ऊर्जा संसाधनों को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाएगा? दो भागों में, एक वो जिनका नवीनीकरण हो सकता है और एक वो जिनका नवीनीकरण नहीं हो सकता है। तो जिनका नवीनीकरण वो नव्यकरणीय और जिनका नहीं हो सकता वो अनव्यकरणीय होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नवीनीकरण आधार पर जल विद्युत, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोगैस, बायोमास और ज्वारीय ऊर्जा को किस प्रकार के ऊर्जा संसाधन माना जाता है? जल नवीनीकरण के आधार पर जल विद्युत, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोगैस, बायोमास और ज्वारीय ऊर्जा को किस प्रकार के ऊर्जा संसाधन माना जाता है? तो देखिए, सौर ऊर्जा को ही ले लेते हैं। आज सौर ऊर्जा जितनी सौर सूर्य की जितनी रोशनी आ रही है आप यूज करिए, कल से वो फिर से नई उतनी ही आएगी। तो इसका मतलब क्या हुआ? वो नवीनीकरण है या नव्यकरणीय ऊर्जा संसाधन है। कैसे हैं ये? नव्यकरणीय ऊर्जा संसाधन है ये सब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नवीनीकरण के आधार पर कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, यूरेनियम और थोरियम को किस प्रकार के ऊर्जा संसाधन माना जाता है? नवीनीकरण के आधार पर कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, यूरेनियम और थोरियम को किस प्रकार के ऊर्जा संसाधन माना जाता है? तो देखिए, कोयला है, हमारे पास एक लिमिटेड स्रोत है, अगर वो खत्म हो गया तो फिर उसका कोई नवीनीकरण संभव नहीं है। तो ये ऐसे स्रोत क्या है? अनव्यकरणीय ऊर्जा संसाधन है। ये कैसे हैं? अनव्यकरणीय ऊर्जा संसाधन, जिनका नवीनीकरण नहीं किया जा सकता, जिनको और पैदा नहीं किया जा सकता, वो कैसे हैं? अनव्यकरणीय ऊर्जा संसाधन स्रोत हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए, परंपरा के आधार पर ऊर्जा संसाधनों को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? परंपरा के आधार पर ऊर्जा संसाधनों को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? तो देखिए, दो भागों में वर्गीकृत किया जाता है, एक परंपरागत और एक गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन। कौन कौन से? परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऐसे ऊर्जा संसाधन जिनका उपयोग प्राचीन समय से हो रहा हो, ऐसे ऊर्जा संसाधन जिनका उपयोग प्राचीन समय से हो रहा हो, किस प्रकार के ऊर्जा संसाधन कहलाते हैं? तो जिनका पहले से ही उपयोग हो रहा है वो कैसे कहलाते हैं? परंपरागत ऊर्जा संसाधन। और जिनका नहीं हो रहा है, जो अभी हाल में स्टार्ट किए गए हैं, जिनका ऊर्जा संसाधन के तौर पे यूज करना, वो क्या कहलाएँगे? गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, परंपरागत ऊर्जा संसाधन कौन से हैं? परंपरागत ऊर्जा संसाधन कौन से हैं? तो हम सभी जानते हैं, कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, जल विद्युत, ये सभी क्या हैं? परंपरागत ऊर्जा स्रोत हैं, जिनको हम बहुत समय से यूज कर रहे हैं। ये कैसे हैं? ये परंपरागत ऊर्जा संसाधन हैं जिनको हम बहुत समय से यूज करते आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन कौन से हैं? गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन कौन से हैं? कौन से हैं? आपकी सौर ऊर्जा हुई, जिनका हाल ही के दशकों में ज्यादा यूज किया जाने लगा है। पवन ऊर्जा हुई, बायोगैस हुआ, बायोमास, ज्वारीय ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा, ये क्या है? ये हाल ही में इनका इन्वेंशन हुआ है और इनको अभी कुछ दशकों से ही यूज किया जाने लगा है। तो इसकी वजह से ये क्या कहलाते हैं? ये गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोयला खनिज अयस्कों के नाम क्या हैं? कोयला खनिज अयस्कों के नाम क्या हैं? यानी कोयले को जब हम निकालते हैं तो किस किस तरीके से उसका कच्चे माल के रूप में वो निकलता है? तो सबसे किसमें निकलता है? एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। इसमें जो ये चार टाइप की किस्में कोयला खनिज की निकलती हैं, एक एंथ्रासाइट होता है, बिटुमिनस होता है, लिग्नाइट होता है और पीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सबसे उत्तम प्रकार का कोयला खनिज अयस्क कौन सा है? जो हमने अभी चार नाम पढ़े उसमें सबसे उत्तम प्रकार का कोयला किसमें से निकलता है? तो कौन किसमें से निकलता है? उस एंथ्रासाइट में से निकलता है, क्योंकि उसमें 80% कार्बन होता है और सबसे कम धुआँ देता है। तो ऐसा जो मटेरियल होता है जिसमें सबसे ज्यादा अवेलेबल होगा कोयला जलने के लिए, तो किसमें है? एंथ्रासाइट में। उसमें 80% कार्बन और सबसे कम धुआँ होता है, इस वजह से सबसे उत्तम प्रकार का कौन सा होगा? एंथ्रासाइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सर्वश्रेष्ठ किस्म किस कोयले खनिज की पाई जाती है? हमने जो चार नाम पढ़े, ठीक है, उनमें राजस्थान के अंदर जो सबसे बेस्ट किस्म का जो कोयला पाया जाता है वो कौन सी किस्म होती है उन चारों में से? तो वो है लिग्नाइट। लिग्नाइट जो सबसे अच्छी क्वालिटी का जो लिग्नाइट है वो राजस्थान में पाया जाता है और इसका उपयोग कैसे किया जाता है? इसका उपयोग सामान्यतः विद्युत उत्पादन में किया जाता है। देखिए, लिग्नाइट कोयले का उपयोग किसी भी रूप में अगर किया जाए तो वो वास्तविकता में एक अच्छा उपयोग नहीं माना जाता पर्यावरण की दृष्टि से, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा प्रदूषण पैदा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में लिग्नाइट का खनन कहाँ किया जाता है? राजस्थान में लिग्नाइट का खनन कहाँ किया जाता है? राजस्थान के हिसाब से ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये देखिए, बीकानेर के बरसिंगसर व पालना में और बाड़मेर के जलीपा, कपूरड़ी और गिरल में इसका खनन किया जाता है। बीकानेर के बरसिंगसर और पालना में और बाड़मेर के जालीपा, कपूरड़ी और गिरल में इसका खनन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के प्रमुख तापीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थित हैं? राजस्थान के प्रमुख तापीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थित हैं? कहाँ स्थित हैं? तो वो हम सभी जानते हैं, कोटा और सूरतगढ़ में स्थित हैं। कहाँ पे स्थित हैं? कोटा और सूरतगढ़ में। राजस्थान के जो प्रमुख तापीय ऊर्जा संयंत्र हैं वो कहाँ पे हैं? कोटा और सूरतगढ़ में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल कहाँ खोजा गया? भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल कहाँ खोजा गया था? तो ये खोजा गया था असम के अंदर। असम में सर्वप्रथम खनिज तेल खोजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का प्रमुख खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? भारत का प्रमुख खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? तो ये क्या है? ये है बॉम्बे हाई। ये बॉम्बे नहीं है, ये बॉम्बे हाई है जो अरब सागर में स्थित है। यहाँ पर खनिज तेल का मुख्य उत्पादन क्षेत्र है। यहाँ सबसे ज्यादा खनिज तेल भारत में निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में खनिज तेल का उत्पादन कहाँ किया जाता है? राजस्थान में खनिज तेल का उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे कंसर्निंग क्वेश्चन बहुत बार आया है, खासकर मंगला जो ऑयल रिफाइनरी है उसके ऊपर। राजस्थान के पश्चिम भाग में इसका होता है और कहाँ कहाँ होता है? बाड़मेर, बंगला, सरस्वती ऑयल फील्ड में और जैसलमेर, घोटारू, तनौट, मनिहारी और टिब्बा में और बीकानेर और जालौर में भी ये किया जाता है। खनिज तेल का उत्पादन कहाँ कहाँ किया जाता है? बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर और जालौर में। बाड़मेर के अंदर मंगला और सरस्वती ऑयल फील्ड है और जैसलमेर के अंदर घोटारू, तनौट, मनिहारी और टिब्बा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के सर्वप्रमुख जल विद्युत ऊर्जा संयंत्र कौन से हैं? भारत के सर्वप्रमुख जल विद्युत ऊर्जा संयंत्र कौन से हैं? तो कौन से हैं? भाखड़ा नांगल परियोजना, दामोदर घाटी परियोजना और हीराकुंड परियोजना। आपको पता है हीराकुंड भारत का सबसे बड़ा डैम परियोजना भी है। इसकी जो डैम है ये सबसे बड़ा डैम क्या है? 4800 के लगभग इस मीटर समथिंग इसकी लेंथ है। किसकी? डैम की। तो हीराकुंड परियोजना, भाखड़ा नांगल परियोजना, दामोदर घाटी परियोजना, ये बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं हमारे भारत के लिए जल विद्युत ऊर्जा संयंत्र के तौर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की सर्वप्रमुख जल विद्युत ऊर्जा संयंत्र कौन सा है? राजस्थान की सर्वप्रमुख जल विद्युत ऊर्जा संयंत्र कौन सा है? तो राजस्थान में कौन सा है? चंबल घाटी परियोजना जो है और माही बजाज सागर परियोजना। ये जो है चंबल और माही बजाज सागर परियोजना, ये राजस्थान की सर्व सर्वप्रमुख जल विद्युत ऊर्जा संयंत्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित है? राजस्थान में परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित है? तो जब इसके बारे में हम सभी जानते हैं कि ये कहाँ स्थित है, कोटा के निकट रावत भाटा में स्थित है। कहाँ स्थित है? कोटा के निकट रावत भाटा में परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य की मोनोजाइट मिट्टी में थोरियम पाया जाता है? किस राज्य की मोनोजाइट मिट्टी में थोरियम पाया जाता है? थोरियम क्या है? एक रेडियो एक्टिव मटेरियल है जिससे एनर्जी गेन की जा सकती है, है ना। ये एक ऊर्जा स्रोत के रूप में काम लिया जाता है इसको, जैसे यूरेनियम का लिया जाता है वैसे ही थोरियम को भी यूज किया जाता है। और ये कहाँ, किस राज्य में पाया जाता है मिट्टी में? केरल की मिट्टी में। केरल की जो मोनोजाइट मिट्टी है वहां पर ये थोरियम पाया जाता है। और इसको किस विधि से लिया जाएगा? इसको आखनन विधि से लिया जाता है। किस विधि से? आखनन। आपको पता है कि ऊपर जो मिट्टी में होता है उसको किस विधि से लिया जाता है? आखनन विधि से लिया जाता है। तो ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में यूरेनियम किस राज्य में सर्वाधिक पाया जाता है? भारत में यूरेनियम जो है वो किस राज्य में सर्वाधिक पाया जाता है? तो सबसे ज्यादा झारखंड में पाया जाता है और दूसरे नंबर पे राजस्थान में पाया जाता है। और यही क्रम किसका भी है? यही क्रम खनिज जो पदार्थ हैं सर्वाधिक झारखंड में भारत के अंदर पाए जाते हैं और राजस्थान के अंदर दूसरे नंबर पे आते हैं। तो और यही स्थिति किसकी है? यूरेनियम की भी है। यूरेनियम खुद भी एक खनिज पदार्थ है, तो वो झारखंड में सर्वाधिक पाया जाता है और दूसरे नंबर पर राजस्थान में पाया जाता है। और यूरेनियम क्या है? रेडियो एक्टिव मटेरियल है, एक ऊर्जा संसाधन है और ये मुख्यतः बिजली बनाने के काम लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किन जिलों में पवन ऊर्जा के लिए विकास की प्रबल संभावना व्यक्त की जाती है? राजस्थान के किन जिलों में पवन ऊर्जा के लिए विकास की प्रबल संभावना व्यक्त की जाती है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको देख लीजिए। यह है जैसलमेर और प्रतापगढ़ जो है, जैसलमेर और प्रतापगढ़ जो जिले हैं राजस्थान के, इनमें पवन ऊर्जा की विकास की प्रबल संभावनाएं हैं, क्योंकि यहाँ हवाएं काफी तेजी से चलती हैं। और भारत के जो तटीय क्षेत्र हैं यहाँ पर भी प्रबल संभावनाएं व्यक्त की गई है। यहाँ पर पवन चक्कियां भी काफी मात्रा में लगाई जा चुकी हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किन कटिबंधीय क्षेत्रों में सौर ऊर्जा के विकास की प्रबल संभावना व्यक्त की जाती है? किन कटिबंधीय क्षेत्रों में सौर ऊर्जा के विकास की प्रबल संभावना व्यक्त की जाती है? तो देखिए, कटिबंधीय क्षेत्र, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र, शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र और शीत कटिबंधीय क्षेत्र। तो आप ही बताइए कि सौर ऊर्जा सबसे ज्यादा किस प्रकार के कटिबंधीय क्षेत्रों में होगी? तो वो होगी, आप सभी जानते हैं, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में। तो उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों के जो देश हैं उसमें इसकी प्रबल संभावना व्यक्त की जाती है। सौर ऊर्जा के विकास की कहाँ की जाएगी? उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सौर ऊर्जा का उपयोग बिजली उत्पादन के अतिरिक्त किस में सामान्यतः किया जाता है? सौर ऊर्जा का उपयोग बिजली उत्पादन के अतिरिक्त किस में सामान्यतः किया जाता है? तो किस में किया जाता है? सौर कुकर और सौर तापक आदि में किया जाता है। यानी इसको तापीय ऊर्जा के तौर पर भी डायरेक्टली यूज किया जा सकता है। ठीक है, इसमें बिजली उत्पादन के अलावा क्या किया जाता है? सौर कुकर और सौर तापक के रूप में भी इसका यूज किया जाता है। ये था आपके इस चैप्टर का अंतिम क्वेश्चन और इसी के साथ होता है ये चैप्टर समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।